हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज का जो दिन है बड़ा ही खास है, है ना। आज sharad purnima है, जैसा कि आप सभी को पता है, लेकिन बहुत सारों को ये नहीं पता है कि sharad purnima है तो क्या करें। देखिए, आज का जो दिन है, तो आज के दिन जो चंद्रमा होता है वो पूरे साल में सबसे पावरफुल होता है। और जैसा कि कहीं ना कहीं कहीं हम ऐसी ही चीज़ों के बारे में बात करते हैं जो इनविजिबल है, जो दिखती नहीं है, जैसे manifestation, जैसे visualization, है ना। हम किस फील्ड में हैं जिसमें कि हम ऐसी चीज़ें करते हैं कि जिसमें हमारे घर वाले हमको पागल समझते हैं, <laughs> बोले ये पागल हो गया है, कुछ भी करता रहता है, है ना। जैसे मेरे पिताजी जब मैं यहाँ पे मुझे चाय देने आते हैं तो जो मेरे पास चीज़ें रखी हुई है यहाँ पे, है ना, जैसे स्टोन पत्थर रखा हुआ है, स्टोन का पेड़ है, या कुछ भी इस प्रकार की जो चीज़ें होती है, तो उनको लगता है तंत्र मंत्र तो नहीं है कुछ। तो हम कुछ इसी चीज़ों में इन्वॉल्व हैं कि जिसमें हमको घर वाले, घर वालों के सामने हम कई चीज़ें कर नहीं सकते हैं ना। तो कहीं ना कहीं आप देखो कि अगर कोई व्यक्ति परेशान है, है ना, समझना मेरी बात को ध्यान से, जैसे अगर किसी को लगता होगा कि सर ये मैनिफेस्ट करने से, ऐसे विजुअलाइज करने से, ऐसे लिखने से हो जाता तो सब कर लेते। सब कहाँ करते हैं, अच्छे अच्छे नहीं कर पाते, विश्वास ही नहीं होता लोगों को, करेंगे कहाँ से। ये तो आपको विश्वास हो रहा है, आप किस्मत वाले हैं, है ना। तो आप ये देखो कि इंसान परेशान भी किन चीज़ों से है, उन चीज़ों से जो इनविजिबल है, जो दिखती नहीं है, उनसे ही परेशान है ना। कैसे? एक तो पास्ट जो निकल चुका है, कभी कोई व्यक्ति प्रेजेंट को लेके परेशान है क्या? प्रेजेंट को तो वो जी लेता है। जैसे मान लो आज, आज आदमी खाना खाने बैठा और दो रोटी की जगह उसको एक रोटी मिली तो चलो ठीक है, कोई बात नहीं, है ना। लेकिन वो भविष्य को लेके परेशान है जो इनविजिबल है, जो पता ही नहीं है अभी, और बहुत सारी ऐसी चीज़ों को लेके परेशान है जो अभी तक हुई नहीं है और ना होगी, लेकिन उसको उस चीज़ को वो आज भी भोग रहा है। आप समझना इस बात को। तो जिस ज़्यादातर इंसान परेशान भी ऐसी चीज़ों से रहता है जो इनविजिबल है, और खुश भी उन चीज़ों से हो सकता है जो इनविजिबल है। मतलब पूरा खेल किसका है? माइंड का। ये माइंड आपको परेशान करता है, ये आपको खुश करता है। तो इसलिए जिस तरीके से हम इंसान डिप्रेशन में चला जाता है, डिप्रेशन में क्या होता है, हाथ पैर दुखते हैं क्या, या जो है पेट दर्द होता है, या आँख में दर्द होता है, नाक में नहीं। डिप्रेशन मतलब मन की स्थिति नेगेटिव हो जाती है। तो वैसे ही जो हम ये बातें करते हैं manifestation की, visualization की, इससे हम अपनी स्थिति को सुधार सकते हैं। जिस तरीके से हम किसी, हम सोच सोच के किसी एग्ज़ाम में फेल हो जाते हैं, उसी तरीके से हम सोच सोच के किसी एग्ज़ाम में पास हो सकते हैं। जिस तरीके से हम ज़्यादा सोच सोच के, नेगेटिव सोच सोच के किसी चीज़ को खो सकते हैं, वैसे किसी चीज़ को पा सकते हैं। ये लॉजिक होता है। पहले तो मैंने आपको लॉजिक समझा दिया है ना, ताकि जिन लोगों को लगे, ऐसा लगे कि अरे सर इससे कुछ नहीं होता है, है ना, तो मैं बता दूं कि सब कुछ विचारों का खेल है। तो अब आज का जो दिन है ये बड़ा खास है। आज का दिन एक ऐसा दिन है जिसमें चंद्रमा जो होता है वो पूरे साल में सबसे पावरफुल होता है, है ना। और अब आपको क्या करना होता है, आपको एक छोटी सी टेक्निक करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ।
कि मैं आपको अपना एड्रेस दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो आपको अपने घर पे खीर बनाना है और मुझे पार्सल करना है, ठीक है। इसके बाद जो आप चाहें वो मांग लें, वो आपको मिल जाएगा, <laughs> है ना। मजाक कर रहा हूँ, ऐसा नहीं करना है, दूसरी चीज़ बता रहा हूँ, ये तो मजाक की बात है। आपको क्या करना है, सबसे पहले रात को जब आज चांद आप देखेंगे, आज रात को, है ना, आठ बज के चालीस मिनट पे समथिंग शायद आज स्टार्ट होगा, है ना। दान पुण्य करने का समय कल है, सत्रह तारीख। आज है व्रत करने का, चांद के सामने खीर रखने का। तो आज शाम को आप क्या करें, पहले तो खीर बनाएं बढ़िया अपने घर में, और उसको जो चांद होता है उसके जहाँ पे किरणें वगैरह गिरती है या फिर जहाँ पे ऐसा चांदनी होती है वहाँ पे आपको रखना है। हो सके तो चांदी का सिक्का अगर आपके पास हो तो वो उसमें आप डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में उसे कुछ समय रखना है, है ना, चाहें तो आप बढ़िया बारह बजे तक रखें, और उसके बाद में आपको उसे पीना है और manifest करना है जो आप चाहते हैं। आप अपनी अच्छी हेल्थ चाहते हैं, आप किसी जॉब को चाहते हैं, उसे पूरे मन से हंड्रेड परसेंट कि ये मुझे मिल जाएगी, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ होती है बिलीफ, विश्वास। अच्छा, होगा भी उसी का जिसको विश्वास है। जिसको अगर पहले से मन में ऐसा है ना, अरे सब फालतू बेकार की बातें, तो उसका होगा ही नहीं, क्योंकि Law of Attraction यही कहता है कि जैसा आप सोच रहे हैं वैसा हो जाएगा। देखो, हम भी रखेंगे, हमारी भी पूरी कॉलोनी यहाँ पे इकट्ठी होगी मेरे घर के सामने, और बढ़िया हम रात को सब खीर बना बना के लाएंगे, उसको रखेंगे, उत्सव भी मनाएंगे, है ना, डांस वांस करेंगे, भजन पे भजन गाएंगे, खीर रखेंगे, बातचीत करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे। इससे क्या होता है, इससे पॉजिटिविटी आती है। जैसे इंसान अकेला रहता है तो उसको नेगेटिविटी आती है, या वो ज़्यादा सोचता है तो उसको नेगेटिविटी आती है। वैसे ही जब आप उत्सव मनाते हैं तो उस समय आपकी वाइब्रेशन हाई होती है। तो आप लोगों को क्या करना है, खीर को रखना है शाम को, और उसके बाद में चांदी का सिक्का नहीं भी हो तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आप उस खीर को रखो <laughs> और चांदी का सिक्का डालो तो भूल मत जाना उसको, नहीं पता चले कि आठ चालीस पे रखा, चांदी का सिक्का डाल दिया और बारह बजे तक खीर को रखी और भावुकता में एकदम से पी ली और पता चला चांदी का सिक्का अंदर ही रह गया, है ना, नहीं तो फिर और ज़्यादा टेंशन हो जाएगी। मत रखना, कोई बात नहीं, उसको आप पी लेना और ये विजुअलाइज करना, ये manifest करना कि मेरा ये काम हो गया है। और ये तो हमेशा आपको अपने मन में रखना चाहिए कि मेरे सारे काम बन जाते हैं, मेरा काम हो रहा है, मैं मैं शांत हूँ, मैं खुश हूँ, मैं पावरफुल हूँ, है ना, मैं पॉजिटिव इंसान हूँ। तो ये चीज़ आपको करना है। और देखो आप चांद के ऊपर कितने सॉन्ग बने हुए हैं, चांद का कितना महत्व है। बहुत सारे गाने आप सुनते हैं जिसमें चांद आ जाता है, मेरा चांद मुझे आया है नज़र। एक बार एक कोई कमेंट कर रहा था, बोले सर आप ये वीडियो बनाओ ठीक है, पर गाने मत गाओ प्लीज़, है ना, अच्छे नहीं लगते। अच्छे नहीं लगते हैं क्या? ठीक ही तो गाता हूँ यार, इतने गंदे भी नहीं गाता हूँ। तो एक ऐसे कमेंट कर रहा था, मेरी बड़ी हंसी आई, बोले वीडियो बनाओ वहाँ तक ठीक है, पर ये गाने मत गाओ। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, चांद के ऊपर काफ़ी सारे सॉन्ग है ना, चांद से पर्दा कीजिए कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर, है ना। तो गाने सुनते रहो चांद वाले।
देखो, कुल मिला के बात है आपकी हैप्पीनेस की, है ना। अगर मान लीजिए कि आपने खीर का कटोरा ले लिया और आपके मन में विचार चल रहा है अरे क्या हो जाएगा, इससे हो जाता तो फिर सब लोग यही कर लेते, या आपके अंदर नेगेटिविटी आ रही है, तो वो चीज़ काम नहीं करेगी। आपको हैप्पी रहना है, खुश रहना है। आपके घर में अगर भगवान है, अगर आप ठाकुर जी को पूछते हैं तो उनको सफ़ेद कलर के, जैसे मैं एक वीडियो देख रहा था कल एक पंडित जी का, तो बताते सफ़ेद कलर के वस्त्र पहनाएं, फूल सफ़ेद कलर की माला पहनाएं, है ना, सफ़ेद सफ़ेद चीज़ें बनाएं, जैसे खीर है, है ना, उनको भोग लगाएं जैसे जिनके घर में है, तो इस तरीके से उनकी पूजा करें। इससे क्या होता है, इससे पॉजिटिव वाइब्रेशन आती है, है ना, खुशनुमा माहौल आपके अंदर आता है, आपकी वाइब्रेशन हाई होती है तो फ्रीक्वेंसी मैच होती है। तो जब आप जैसे उस खीर को रखेंगे और आपके मन में अगले चार घंटे तक, आठ से लेके बारह बजे तक आप उसको रखेंगे, या बारह बजे तक नहीं भी रखो, जो भी आपकी इच्छा, दस बजे तक, है ना, ऐसा कोई नियम नहीं है। तो उतने समय के लिए आपके मन में क्या चलेगा, चलो यार मेरा ये काम हो जाएगा, है ना, मेरा manifestation पूरा हो जाएगा। क्योंकि जनरली हम जो स्क्रिप्टिंग करते हैं या जो हम जो है मैनिफेस्ट करते हैं, विजुअलाइज करते हैं, है ना, तो इन सब में हम क्या करते हैं, जैसे हम वाटर टेक्निक करते हैं तो पानी को रख के और थैंक यू यूनिवर्स, मेरा ये काम हो गया, थैंक यू थैंक यू, ऐसा बोलते हैं। मतलब उतने समय के लिए हम खुद को चार्ज करते हैं, समझ गए आप। तो इसलिए आज पूरे मन से खीर का कटोरा रखें और बढ़िया उसको चार्ज करें और उसको पी लें। बढ़िया, देखो फिर आप जो मैनिफेस्ट करेंगे आपके जीवन में वो हंड्रेड परसेंट आएगा। और manifestation सच होता है, बस आप खुशनुमा माहौल में अच्छे मन से करें, उदास नहीं होना, अपने को सड़ा सड़ा मुंह नहीं करना। बहुत सारे लोग, लोग ऐसे होते हैं कि वो सड़ा सड़ा मुंह करते हैं, उदास होते हैं, हर बात में नेगेटिविटी। वैसे भी वैसे लोग तो ये वीडियो ओपन भी नहीं करेंगे, ओपन कर भी लिया होगा तो यहाँ तक नहीं आएंगे, ऐसा। ठीक है, चलिए, तो आज आप करिएगा और कौन-कौन करने वाला है कमेंट करके भी बताइएगा कि हाँ सर आज मैं करूँगा और मुझे पूरा विश्वास है कि मेरा काम हो जाएगा। तो ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है अभी से, है ना। और देखते हैं कितने लोग इस चीज़ को करते हैं और कौन मानता है वो भी लिखना, कौन नहीं मानता है वो भी लिखना, है ना। मैं दोनों तरह के कमेंट पढ़ता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए, तो आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। तो आज बहुत खास दिन है, sharad पूर्णिमा का दिन है, है ना। इस समय जो शक्तियाँ होती है, है ना, वो मतलब एक तरह से काम करती है आपके लिए, है ना। दिन ये समझ लो कि बहुत शक्तिशाली होता है। तो ऐसे समय में आप जो मैनिफेस्ट करते हैं तो वो थोड़ा सा क्या होता है ना, जनरली दूसरों दिन, दूसरे दिनों से फास्ट होता है। ठीक है, तो ये चीज़ करिएगा आप और निश्चित रूप से आपको रिजल्ट मिलेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें होती है करने को, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ आपको, बिल्कुल सिंपल तरीका है, क्योंकि सब कुछ माइंडसेट का खेल है, है ना। तो अपना माइंडसेट पॉजिटिव रखिए और कमेंट करके बताइएगा कौन-कौन करने वाला है, कौन-कौन नहीं। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone, thank you so much, good bye. और मेरा एक और चैनल है जिसमें मैं भक्ति के वीडियो बनाने लग गया हूँ, बहुत सारे लोगों को वो पसंद है, तो उस चैनल का नाम है Shyam Mujavadiya Bhakti, Kavya विद भक्ति, ऐसा कुछ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप में से जो इंटरेस्टेड है वो देख सकते हैं। Thank you everyone, thank you so much, bye bye, take care. और sharad पूर्णिमा की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you.